Hello friends, आज मैं आप लोगों के लिए दाल और चावल से बने पीठे की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे पूस PITHA भी कहा जाता है और इसे ठंड के मौसम में ही बनाया जाता है। तो मैंने इसे कैसे बनाया है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। चावल के पीठे को बनाने के लिए मैं यहाँ पर पाँच सौ ग्राम चावल को रात भर के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। जो हम लोग नॉर्मल घर में चावल बनाते हैं, मैं उसी चावल से PITHA बना रही हूँ और इसे मैंने रात भर के लिए भिगोया था और चावल जो है हमारा अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया है। चावल को यदि रात भर भिगो कर रखने से इसके PITHA जो है बहुत ही अच्छे बनते हैं। यदि आपको जल्दी हो तो आप इसे गर्म पानी में पाँच से छह घंटे के लिए भी फूलने डाल सकते हैं। और इधर रात भर के लिए मैंने दाल को भी अच्छे से रात भर के लिए भिगो कर रख दिया था और दाल भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो सबसे पहले हम चावल को मिक्सर जार में डालेंगे और इसे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका महीन पेस्ट बना लेते हैं। तो चावल में हम पानी डालकर ही पीसेंगे। अब इसमें हम दो से तीन चम्मच इसी पानी को डाल देते हैं क्योंकि हमारा चावल अच्छे से धोया हुआ है। तो चलिए इसे हम पीस लेते हैं। तो देख सकते हैं चावल में मैंने पानी डालकर इसका एक महीन पेस्ट बना लिया है। इसी तरह से बाकी के रखे चावलों को भी हम पीस लेते हैं। तो सारे चावलों को मैंने पीस लिया है और इसे मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है। इसमें जो लगा हुआ है इसमें भी हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे धोकर इसमें डाल देंगे। अब जो मैंने दाल को भिगो कर रखा था तो उसके लिए हम सबसे पहले एक स्ट्रेनर लेंगे और सारे दाल को हम इसमें डाल देंगे और इसके सारे पानी को हम छाक लेते हैं, क्योंकि जब हम दाल पीसेंगे तो उसमें बिल्कुल भी पानी का यूज नहीं करेंगे, इसे हम बिना पानी के ही पीसेंगे। तब इसे हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं ताकि पानी अच्छे से गर जाए। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, दाल के सारे पानी जो है निकल गए हैं। अब इसके लिए सबसे पहले हम थोड़े से मसाले पीसेंगे। तो मसाले में मैंने थोड़े से अदरक, जिसे मैंने छीलकर धोकर रख लिया है, पंद्रह से बीस लहसुन की कलियां, तीन से चार हरी मिर्च और मैंने यहाँ पर तीखी वाली सूखी लाल मिर्च भी ली हूँ। तो सबसे पहले हम मिक्सर जार में इन सभी मसालों को डालेंगे और इसे हम थोड़ा दरदरा पीस लेते हैं। देख सकते हैं मसाले को मैंने दरदरा पीस लिया है और इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। मसाले को हम निकालेंगे नहीं, मैंने जो दाल रखा था उसे भी हम इसमें डालकर पीस लेते हैं। इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, एक बार में जितना आएगा उतना ही हम पीसेंगे। देख सकते हैं दाल को मैंने बिना पानी के ही पीस लिया है और इसे मैंने थोड़ा महीन पीसा है। मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाला। मैंने इसे तीन से चार बार चलाकर पीस लिया है। इसी तरह से बाकी के बचे दाल को भी हम पीस लेते हैं। तो देख सकते हैं सारे दाल को मैंने पीस कर एक बर्तन में निकाल लिया है। तो देख सकते हैं कि मैंने इसे बिना पानी के किस तरह से पीसा है। दाल को इसी तरह से पीसना है।
अब इसमें हम एक चम्मच के करीब कलौंजी, जिसे हम काली जीरा भी बोलते हैं, उसे हम डाल देंगे। इससे पीठे का स्वाद जो है बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो इसमें कुछ हरी सब्जियां भी डाल सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च। तो चलिए मैंने इसे मिक्स कर लिया। अब इसे हम एक साइड में रखते हैं। अब जो हमने चावल का घोल बना कर रखा था उसे सबसे पहले हम एक कढ़ाई में डालेंगे और उसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसे गैस पर चढ़ाएंगे और इसे हम तेज आंच पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि हमारा घोल जो है डो के फॉर्म में ना आ जाए। तो चलिए इसे हम लगातार चलाते हुए पका लेते हैं। इसे लगातार चलाते हुए पकाइएगा, नहीं तो इसमें गांठें पड़ जाएगी और यह तले से चिपकने लगेगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि मैंने इसे लगातार चलाते हुए पकाया है और यह डो के फॉर्म में भी आने लगा है। इसे हम कुछ सेकंड और पकाएंगे। तो देख सकते हैं कि हमारा डो बनके तैयार हो गया है और यह कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। इसे आप थोड़ा सा हाथों में उठा लीजिए और इस तरह से मिलाएंगे। देखिए हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा कि हमारा चावल का जो डो है बनकर तैयार है। अब इसे हम अच्छे से ठंडा होने देते हैं। यह हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक और एक चम्मच ऑयल डालेंगे और इसे हम मसल मसल कर एकदम चिकना तैयार करेंगे। जिस तरह से हम रोटी या चपाती का आटा लगाते हैं उसी तरह से हम इसे एकदम चिकना कर लेते हैं। इसे मैंने तीन से चार मिनट तक मसल मसल कर एकदम चिकना कर लिया है। देख सकते हैं कि आटा एकदम चिकना हो गया है। अब इसके लिए हम सबसे पहले मसाले तैयार करेंगे। इसके लिए मैं यहाँ एक छोटी कटोरी ली हूँ। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी काली नमक, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले लोई तैयार करेंगे। तो लोई हम रोटी या चपाती के लोई से थोड़ा बड़ा ही रखेंगे। मैं यहाँ पर चार लोई को काट कर रख रही हूँ। तो एक लोई उठाएंगे और इसे हम हाथों से अच्छे से चिकना कर लेते हैं। देख सकते हैं कि मैंने चार लोई को बना कर रख लिया है। अब हम सबसे पहले हल्का सा यहाँ पर तेल लगाएंगे। हाथों से ही मैं यहाँ पर थोड़े से तेल लगा दे रही हूँ। आप चाहे तो सूखे आटे का भी यूज कर सकते हैं। मैं इसे तेल लगाकर ही बेल रही हूँ। अब इसे हम थोड़ा बेल लेते हैं।
तो मैंने इसे इतना बड़ा ही बेला है और इसकी मोटाई आप देख सकते हैं। तो चलिए इसे हम हाथों में उठा लेते हैं और जो मैंने चने की दाल पीस के रखी थी उसे हम एक चम्मच से उठाएंगे और इसमें हम एक चम्मच इस तरह से डाल देंगे। तो मैंने इसे रख दिया है। अब एक प्लेट में हम थोड़ा सा पानी लेंगे और इसे हम चारों तरफ से लगाएंगे। हाँ, तो इसे हम चारों तरफ से हल्का हल्का पानी लगा देंगे और इस भाग को और इस भाग को लेकर हम इस तरह से मिला देंगे और इसे हम हाथों से अच्छे से दबा देंगे। इसे हम अच्छी तरह से दबा देते हैं ताकि ये खुले ना। तो देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से दबा दिया है। अब एक भाग को लेंगे हम और इसे हम हल्का हल्का इस तरह से मोड़ेंगे। आप चाहे तो इसे इस तरह से भी रख सकते हैं, लेकिन ये देखने में थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसे थोड़ा सा हल्का सा शेप दे दे रही हूँ और इसे हम फोल्ड कर देंगे। तो देख सकते हैं कि एक PITHA जो है हमारा बनकर तैयार है। तो इसी तरह से हम इन चारों को भी तैयार कर लेते हैं। देख सकते हैं चार पीठे को मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। इधर मैंने गैस में एक पतीले में तेज आंच पर पानी आगे ही उबलने के लिए चढ़ा दिया था और पानी हमारा अच्छे से उबल गया है। इसे उबलते पानी में ही बनाना है। अब एक एक PITHA करके हम इसमें डालते जाएंगे और इसे हम आठ से दस मिनट तक तेज आंच पर इसे पकाएंगे। तो देख सकते हैं मैंने इसे आठ से दस मिनट तक तेज आंच पर अच्छी तरह से पका लिया है और PITHA हमारा बनकर तैयार है। अब इसे हम एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं हमारा PITHA बनकर तैयार है और यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। अब जो मैंने मसाले बनाकर रखे थे हल्का हल्का उस मसाले को हम इसके ऊपर डालेंगे और थोड़ी सी धनिया पत्ता भी डाल देते हैं। एक पीस मैं आपको इसे काट कर दिखाती हूँ। तो देख सकते हैं कि हमारा PITHA कितना सॉफ्ट बना है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। यदि आपको हमारी पीठे की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो को आप देख सकें।